punjab के सीएम भगवंत मान ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस दौरान सीएम मान ने कहा है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर चर्चा हुई है। केंद्र ने हमें अर्धसैनिक बलों की दस कंपनियां दी हैं, लेकिन हमने दस और कंपनियों की मांग की है। लेकिन हम इस पर शाह से क्या कहा है ये भी आप देखिए।
punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद भगवंत मान ने कहा कि उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि केंद्र ने हमें कल अर्धसैनिक बलों की दस कंपनियां punjab में आंतरिक सुरक्षा के लिए दी हैं और आज हमने दस और कंपनियों की मांग की है, जिसे गृहमंत्री अमित शाह ने मान लिया है। भगवंत मान ने बताया कि गृहमंत्री अमित शाह ने कहा कि आंतरिक सुरक्षा के लिए punjab को जो भी मदद चाहिए होगी, केंद्र सरकार punjab को हर वो संभव मदद देगी। भगवंत मान ने आगे कहा कि कानून व्यवस्था को लेकर पटियाला में जो घटना हुई, इस पर विस्तार से बातचीत हुई। पार्टी से ऊपर उठकर राष्ट्रीय सुरक्षा के मामले में सहयोग किया जाएगा। उन्होंने बताया कि किसानों की गेहूं की पैदावार कम होने के कारण पाँच सौ रुपए बोनस देने का मसला भी उठाया गया। punjab के विभिन्न किसान संगठनों से संबंधित किसान गेहूं की पैदावार कम होने पर पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल बोनस और दस जून से पूरे punjab में धान की बुआई शुरू करने समेत अन्य कई और मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि किसान संगठनों ने बुधवार को मुख्यमंत्री भगवंत मान से बात करने के बाद प्रदर्शन वापस लेने का ऐलान किया है। भगवंत मान ने कहा कि हमने ड्रोन रोधी तकनीक की मांग की है। मान ने यह भी बताया कि अमित शाह ने कहा है कि हम राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर मिलकर आगे काम करेंगे। भाखड़ा ब्यास प्रबंधन बोर्ड में बासमती फसल और punjab कोटा के मुद्दे समेत कई और अन्य मामलों पर भी चर्चा हुई है। Desk report, network ten.